बच्चों, स्वागत है आपका master mantra youtube channel पर। मेरा नाम है ravikant singh और आज की वीडियो में हम लोग CLASS 8 RAINBOW का lesson 14 The Man Who Gave India Wings का EXERCISE यानी कि QUESTION ANSWER करने वाले हैं। तो वीडियो को आप अभी लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आपको इस चैनल पर हर चैप्टर के हिंदी ट्रांसलेशन और आपको EXERCISE मिलते रहेंगे। तो जिसमें पहला क्वेश्चन है, जिसमें नीचे दिए हुए क्वेश्चंस के आपको आंसर देने हैं। तो पहला है, What was the name of JRD's parents and which country did they belong to? JRD के पेरेंट्स का, माता-पिता का क्या नाम था और वह किस देश से बिलोंग करते थे, यानी किस देश के थे, किस देश से संबंध रखते थे। तो इसका आंसर आप लिख लेंगे, JRD's father Ratanji Dadabhai Tata was an Indian Parsi and his mother Suzanne Briere was a French. यानी कि जेआरडी के पिताजी का नाम रतनजी दादा भाई टाटा था, जो कि एक इंडियन पारसी थे, यानी कि भारतीय पारसी थे, और उनकी माताजी जिनका नाम सुजैन ब्रियरे था, एक फ्रेंच महिला थी, एक फ्रांस की नागरिक थी। अगला है, name the aviation service setup by JRD. JRD द्वारा सेटअप किया हुआ एविएशन सर्विस कौन सी थी, उसका क्या नाम था? तो इसका नाम था टाटा एविएशन सर्विस। अगला है, why did he not have a college degree? उनके पास कॉलेज डिग्री क्यों नहीं थी? तो इसका आंसर आप लिख सकते हैं, when he was preparing for admission in Cambridge University his father asked him to return to Bombay. जब वह कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में एडमिशन की तैयारी कर रहे थे, उस समय उनके पिता ने उनको बॉम्बे रिटर्न कर लिया, ठीक है, उनको बॉम्बे वापस आने के लिए कह दिया, उनको बॉम्बे वापस बुला लिया। His father did not consider a college degree necessary to become succeed in life. उनके पिता की सोच थी, उनके पिता ऐसा मानते थे कि जीवन में सफल होने के लिए किसी कॉलेज डिग्री की आवश्यकता नहीं है। तो बच्चों, मैं आपको प्रश्न का अर्थ भी बताते हुए चल रहा हूँ, इसके साथ ही मैं आपको आंसर भी बता रहा हूँ और आंसर के साथ साथ मैं आंसर का अर्थ भी आपको हिंदी में बताते हुए चल रहा हूँ। अगर आपको लग रहा होगा कि मैं बहुत तेज़ बता रहा हूँ तो आप वीडियो को पॉज कर लेंगे और आराम से इसका आंसर अपनी कॉपी में लिख लेंगे या फिर बुक पर टिक कर लेंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who became the director of Tata boards after Ratanji's death? Ratan ji की डेथ के बाद, उनकी मृत्यु के बाद जो टाटा बोर्ड्स था उसका डायरेक्टर कौन बना? तो इसका आंसर लिख लेंगे, Ratanji's eldest son and heir Jehangir became the director of Tata boards after Ratan ji death. Ratan ji की मृत्यु के बाद उनके सबसे बड़े बेटे और उत्तराधिकारी जहांगीर, वो टाटा बोर्ड्स के क्या बने, डायरेक्टर बने। अगला है why was JRD awarded the Bharat Ratna. JRD को भारत रत्न पुरस्कार क्यों मिला, वह भारत रत्न पुरस्कार से क्यों सम्मानित किए गए? तो इसका आंसर आप लिख लेंगे, JRD was not only an excellent aviator but also a philanthropist. इसका मतलब है कि जेआरडी बस एक अच्छे हवाई चालक ही नहीं थे, बल्कि एक मानवतावादी या फिर इंसानों से प्रेम करने वाले मानव प्रेमी इंसान थे। एडुकेशनलिस्ट यानी कि एक शिक्षा शास्त्री थे, स्पोर्ट्समैन यानी कि एक खिलाड़ी थे, पोएट थे और स्कल्पचर यानी कि मूर्तिकार थे। इसके साथ साथ for his achievements Indian government awarded him the Bharat Ratna. इन सभी चीज़ों के कारण भारत सरकार ने उनको भारत रत्न से नवाजा। What was JRD's last public statement? JRD का आखिरी पब्लिक स्टेटमेंट क्या था? तो वो था JRD's last public statement was an appeal to Indians to maintain peace. JRD का आखिरी पब्लिक स्टेटमेंट था, उन्होंने इंडियंस से कहा था कि कृपया शांति बनाए रखें। अगला क्वेश्चन है what different areas did JRD's excel in, यानी कि जेआरडीज किन किन एरियाज में, किन किन क्षेत्रों में अच्छे थे, वह कौन कौन सी चीज़ें जानते थे। तो इसका लिख लेंगे answer, besides being an excellent aviator, एक अच्छे एविएटर यानी हवाई चालक होने के साथ साथ ही वाज अ फिलेंथ्रोपिस्ट, वह एक मानव प्रेमी, मानवता प्रेमी थे। एजुकेशनलिस्ट यानी कि वह एक शिक्षा शास्त्री थे, स्पोर्ट्समैन वह एक खिलाड़ी थे अच्छे, पोएट थे और एक अच्छे स्कल्पचर यानी कि मूर्तिकार थे। अगला है चूज द करेक्ट ऑप्शन. आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं और इसमें से जो सही होगा, तीन ऑप्शन दिए हुए हैं सॉरी, उसमें से जो सही होगा उसको आप चूज कर लेंगे, उस पर सही का निशान लगाएंगे। पहला है JRD's father did not consider a college degree necessary. किस लिए नेसेसरी नहीं थी? टू सक्सीड इन लाइफ, जीवन में सफल होने के लिए कॉलेज डिग्री की आवश्यकता नहीं थी। JRD's receive the highest civilian award Bharat Ratna in. JRD ने सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न कब प्राप्त किया? तो इसका आंसर हो जाएगा 1992। JRD spent 75% of company's profit on, वह अपनी कंपनी के प्रॉफिट का 75% किस पर खर्च करते थे? तो इसका looking after the needs of the worker, workers के जो वहाँ पे वर्कर काम करते थे उनकी आवश्यकताओं पर वो खर्च कर देते थे। अगला है match the words given in column A with their meaning in column B. ये जो वर्ड्स दिए हुए हैं इनकी क्या मीनिंग है कॉलम बी में दिया हुआ है, उससे आपको मैच करना है। तो एंसेस्टर्स, एंसेस्टर्स का आप लिख लेंगे फोर फादर, ठीक है। एंसेस्टर मतलब होता है पूर्वज, इस फोर फादर मतलब भी पूर्वज। एविएशन का मतलब क्या होता है?
एविएशन का मतलब होता है science of making and flying aircraft, यानी कि हवाई जहाज़ बनाने, एयरक्राफ्ट बनाने और उसको उड़ाने की साइंस है एविएशन। फिलेंथ्रोपिस्ट होता है one who supports the activities for the welfare of others, यानी कि एक इंसान जो दूसरों की भलाई की एक्टिविटीज़ को सपोर्ट करता है, जो चाहता है कि सबका भला हो, उसी को फिलेंथ्रोपिस्ट कहते हैं, मानव प्रेमी कहते हैं। अगला है स्कल्पचर। स्कल्पचर का मतलब मूर्ति बनाने वाला होता है। A person who makes figures and objects out of stone, जो चीज़ें स्टोन्स का बनाए, चाहे वुड्स का बनाए, लकड़ी का बनाए, चाहे पत्थर का बनाए, उसको स्कल्पचर कहते हैं। मतलब लकड़ी या पत्थर का वो चीज़ें तरह तरह की बना सकता है। अवार्ड का क्या क्या मतलब होता है? प्राइज, यानी कि इनाम, पुरस्कार, जो भी आप कह लें। अगला है लैंग्वेज प्रैक्टिस। लैंग्वेज प्रैक्टिस में आपको क्या करना है? Fill in the blanks with a suitable preposition from the box. इस बॉक्स में कुछ प्रीपोजिशंस दिए हुए हैं, उस प्रीपोजिशंस की मदद से आपको सभी को भरना है। तो ही वॉज बॉर्न इन, पहली में हो जाएगा इन पेरिस ऑन, दूसरे में ऑन हो जाएगा, यहाँ से ले लेंगे on July 29 1904। He was recruited into हो जाएगा इसमें, ठीक है, इनटू ले लेंगे the French army. He was sent to England. He received the Bharat Ratna award in 1992 from Indian government, from the Indian government हो जाएगा। अगला है change the following direct speech into indirect speech. यहाँ कुछ डायरेक्ट स्पीच दिए हुए हैं जिसको हमको इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना है। तो उम्मीद है आपने पढ़ा होगा अपने क्लासेस में, तो मैं इसको बदल कर बता देता हूँ। Madhu said I am very busy now, इसका हो जाएगा Madhu said that she was very busy then, ठीक है, इसको लिख लेंगे। अगला है he said I go to school every day, तो इसका हो जाएगा indirect he said that he to school every day. अगला है Ram said Anand is a good boy, तो इसका हो जाएगा Ram said that Anand was a good boy. और इसका है the girl said I like singing, तो इसका आप इनडायरेक्ट में लिख लेंगे the girl said that she liked singing. आगे है एक्टिविटी। एक्टिविटी जो है आपको रीड एंड राइट उसको पढ़ना है और लिखना है, तो खुद से ही कर लेंगे। आगे है find out the name of some great industrialist of India, also mention the field which they have contributed. कुछ ग्रेट इंडस्ट्रियलिस्ट का नाम आपको लिखना है और किस फील्ड में उन्होंने अपना योगदान दिया है उसको भी लिखना है। तो यहाँ पर तीन नाम लिखे हुए हैं, सुनील भारती मित्तल, इन्होंने किस में दिया है? टेलीकॉम इंडस्ट्री में। फिर जगदीश चंद्र महिंद्रा, इन्होंने ऑटोमोबाइल्स में दिया है और शिव नादर इन्होंने कंप्यूटर्स एंड आईटी फील्ड में अपना योगदान दिया है। तो बच्चों उम्मीद करता हूं कि सभी क्वेश्चन के आंसर आपने अपनी कॉपी में लिख लिए होंगे या बुक में नोट कर लिए होंगे। अगर नहीं लिख पाए हैं तो वीडियो को पीछे करके आप पॉज करके लिख सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको ज़रा से भी हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर हर चैप्टर के हिंदी ट्रांसलेशन और EXERCISE आपको मिल जाएंगे, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई समस्या है या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें, अपना ख्याल रखें। Thank you, tata, bye bye.